Hello and welcome to our channel solo tales और आज की हमारी मूवी है टेम्परेचर 200। ये एक Mystery Thriller movie है और इस मूवी की कहानी आपको लास्ट तक बांधे रखेगी। तो चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हम रायन नाम के आदमी को किसी रूम के अंदर चेयर में बंधा देखती हैं। रायन की जब आंखें खुलती हैं तब उसे कुछ भी याद नहीं होता कि वो इस जगह कैसे आया। रायन यहाँ से निकलने की कोशिश में चेयर से नीचे गिर जाता है। इधर किडनैपर ने जानबूझकर रायन के हाथ ढीले बांधे हुए थे, इसलिए थोड़ा जोर लगाने पर रायन अपने हाथ और पैर खोल लेता है और उठकर उस कमरे से बाहर निकलने की कोशिश करता है, पर इस कमरे में भारी लॉक लगा हुआ था। रायन देखता है कि इस जगह एक बंद खिड़की भी थी और खिड़की के उस तरफ सिर्फ अंधेरा था। इसे देख रायन मदद के लिए चिल्लाने लगता है और यहाँ से निकलने की काफी कोशिश करता है, पर इतने में ही रायन का सेलफोन रिंग होता है। ये सेलफोन रायन के फ्रेंड ब्रूस का था। ब्रूस काफी परेशानी में कहता है कि मुझे पैसों की सख्त जरूरत है, वरना वह लोग मुझे मार डालेंगे। तब रायन कहता है कि तुम हो कहाँ? ब्रूस कहता है कि ये एक छोटा सा कमरा है जिसमें सिर्फ एक खिड़की और दरवाजा है। इसे सुन रायन को पता चल जाता है कि ब्रूस भी उसी के जैसे एक लॉक्ड कमरे में है। रायन को लगता है कि ब्रूस उसके कमरे के पास में ही है, इसलिए रायन अपने कमरे में ठकठकाकर आवाज करने लगता है और ब्रूस से पूछता है क्या उसे कोई आवाज आ रही है। तब ब्रूस इसका ठीक से जवाब नहीं देता। रायन कहता है क्या तुम्हें याद है कि तुम इस जगह कैसे पहुंचे? तुम्हें किसने किडनैप किया था? ब्रूस बोलता है कि मैं एक होटल में था दो लड़कियों के साथ और जब मेरी आंखें खुली तब मैंने खुद को यहाँ पाया। मुझे कुछ सही से याद नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ। ऐसा बोलकर ब्रूस चिल्लाने लगता है और कहता है कि इस कमरे का तापमान बढ़ रहा है जिससे कि मेरी स्किन जल रही है। और इसके बाद हमें ब्रूस की कोई आवाज़ नहीं आती, जिसका मतलब ब्रूस मर चुका है। इसे देखकर रायन घबरा जाता है और चिल्लाने लगता है। वहीं इसके जवाब में रायन को एक बहुत जोर की साउंड आती है जिससे कि उसका सर फटने लगता है। इस साउंड के बाद रायन को वहां लगे स्पीकर से एक आदमी की आवाज आती है। रायन कहता है कि तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? तो वो आदमी कहता है बस एक जवाब, जिससे सुनने के बाद मैं तुम्हें फौरन ही यहाँ से जाने दूंगा और जवाब देने के लिए तुम्हारे पास बस दो मिनट है। रायन कहता है सवाल क्या है? किडनैपर कहता है बस मेरा नाम बताओ और मैं तुम्हें जाने दूंगा। तो ये सब रायन को बकवास लगता है और वो पास पड़ी चेयर से खिड़की तोड़ने की कोशिश करता है, पर खिड़की में एक खरोंच तक नहीं आती। किडनैपर कहता है कि तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है, इसे वेस्ट मत करो। तो रायन बोलता है कि आखिरी बार मैं एक डील करने गया था, वहाँ मेरी मुलाकात ब्रूस और कुछ इन्वेस्टर से हुई थी, तुम उन्हीं इन्वेस्टर में से एक हो। तो किडनैपर कहता है बिल्कुल गलत। ऐसा बोलकर किडनैपर सीलिंग में लगे हुए हीटर को ऑन कर देता है।
हीटर की गर्मी का तापमान 100 डिग्री से भी ज़्यादा था, जिससे कि रायन तड़पने लगता है और उस हीटर को तोड़ने के लिए हीटर के पास जाता है, पर वहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए रायन दीवार के पास वापस आकर बोलता है कि तुम मुझे बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए, जैसा तुम कहोगे वैसा ही मैं करूँगा। तो इसके बाद हीटर ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। किडनैपर कहता है कि मैं तुमसे यही सुनना चाहता था, अब जैसा मैं कहूँ तुम्हें वैसा ही करना होगा। ऐसा बोलते ही वहाँ के फैंस कूलर ऑन हो जाती हैं। रायन इन कूलर्स के पास जाता है और तभी वो कूलर्स बंद हो जाती हैं। किडनैपर आगे बोलता है, क्या तुमने मेंढक और पानी की कहानी सुनी है? अगर तुम मेंढक को पानी में डालकर उस पानी को धीरे-धीरे गर्म करोगे तो उस मेंढक को पता भी नहीं चलेगा कि पानी कब खौलने लगा और इस तरह से वो मेंढक पानी से बगैर निकले वहाँ की गर्मी से मर जाएगा। मुझे ऐसा डर है कि उस मेंढक की तरह कहीं तुम भी ना निकलो। रायन कहता है कि अगर तुम मुझे डराना चाहती हो तो मैं डर चुका हूँ। किडनैपर कहता है, बहुत अच्छे, तुम्हें इस गेम की गंभीरता को जानना होगा। अब अपना अगला टास्क सुनो, तुम्हें मुझे वन मिलियन डॉलर ट्रांसफर करना है और तुम्हारे पास बस दो घंटे तक का वक्त है। हर पाँच मिनट बाद इस कमरे का टेम्परेचर धीरे-धीरे बढ़ेगा जब तक कि तुम पैसे ट्रांसफर नहीं कर देती, और दो घंटे बाद यहाँ की गर्मी को तुम सह नहीं पाओगे। तो तुम्हारा समय अभी से शुरू होता है। तब रायन कहता है कि मैं एक फैमिली मैन हूँ और मेरे पास पैसे नहीं हैं, ना ही मैं इतने पैसे कहीं से अरेंज कर सकता हूँ। मुझे मेरा घर, गाड़ी और बहुत सी चीज़ें बेचनी पड़ेंगी जिसमें महीने लग जाएंगे। किडनैपर कहता है, ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है, तुमने अपना एक मिनट मुझे कन्विंस करने में वेस्ट कर दिया है। तो रायन किडनैपर को और समझाने की कोशिश करता है और बोलता है कि मेरा अमीर लोगों के घर आना जाना है, पर इस सब के बाद भी मैं सिर्फ एक ब्रोकर हूँ और मेरी फैमिली में बस मेरी वाइफ एना और सात साल का बेटा है। तो किडनैपर आगे बताता है कि तुम्हारे बेटे का नाम लैरी है, उसने आइस हॉकी खेलते वक्त ही अपनी टांग तोड़ ली थी। मुझे तुम्हारे बारे में सब पता है कि तुम किस स्कूल में थे, एना से शादी करने से पहले तुम्हारा किन लोगों के साथ रिलेशन था और किस उम्र में तुमने बेड गीला करना बंद कर दिया था। तो इसे सुन रायन हैरान रह जाता है और कुछ देर तक अपनी वाइफ की तरफ देखने के बाद कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें पैसे दूंगा, लेकिन मेरे पास एक मिलियन डॉलर नहीं है, पर मेरे पास जितने भी हैं मैं तुम्हें उतने दे सकता हूँ। तो किडनैपर कुछ नहीं बोलता और टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिसका मतलब किडनैपर इस डील से राजी नहीं है। अब इसके बाद रायन अपने भाई जॉन को कॉल लगाने लगता है। रायन ने जॉन से पिछले एक साल से बात नहीं की थी, इसलिए जॉन कॉल करने का कारण पूछता है। रायन कहता है कि मुझे किसी ने किडनैप कर लिया है और मैं इस वक्त एक कमरे में बंद हूँ। वो किडनैपर एक मिलियन डॉलर की डिमांड कर रहा है, लेकिन मेरे पास इस वक्त इतने पैसे नहीं हैं। तो जॉन कहता है, तुम घबराओ मत, बस अपना फ़ोन ऑन रखो, हम किसी तरह तुम्हें ट्रैक करके तुम तक पहुंच रहे हैं। तो रायन थैंक यू कहता है। तभी स्पीकर से किडनैपर की आवाज़ आती है। किडनैपर कहता है कि शायद तुमने अपना वक्त बर्बाद नहीं किया होगा, अब बताओ तुम किससे बात कर रहे थे।
रायन कहता है, किसी से नहीं। किडनैपर बोलता है, वो तुम्हारा भाई था, तुम्हारा भाई पुलिस में है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो इस जगह का पता लगा पाएगा? तो रायन थोड़ी देर कुछ सोचता है और अपनी दस हजार डॉलर की वॉच निकालकर किडनैपर से इसे लेने को कहता है, लेकिन किडनैपर कहता है कि ये मेरे किसी काम की नहीं, इसे कुचल दो। रायन बोलता है कि ये दस हजार की है और ये मुझे मेरे फादर ने गिफ्ट की थी। किडनैपर कहता है कि मैंने जो कहा वो करो। तो इसके बाद रायन वॉच को कुचल देता है और एना को कॉल करता है। रायन कॉल में बोलता है कि जैसा मैं कहूँ वैसा ही करना, मैं तुम्हें एक अकाउंट नंबर दूंगा, उस अकाउंट में हमने जो भी पैसे आज तक जमा किए थे वो सब उसमें ट्रांसफर कर दो। एना कहती है, क्या तुम पागल हो गए हो, वो पैसे हमारे और लैरी के फ्यूचर के लिए है। रायन कहता है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा जल्दी करो, इस मुसीबत से निकलने के बाद मैं तुम्हें वो सारे पैसे लौटा दूंगा। फिर एना मान जाती है और इस कॉल के बाद रायन अपनी मॉम को कॉल करता है और उनकी बातों से हमें पता चलता है कि रायन के डैड लंबे समय से बीमार हैं और रायन ने उनकी बीमारी के लिए बहुत सारे पैसे ट्रांसफ़र किए थे, लेकिन रायन एक बार भी उनसे मिलने नहीं आया था, इसलिए रायन की मॉम उस पर बहुत गुस्सा थी और इसी पर इनकी बहस हो जाती है। जिसके बाद रायन अपनी मॉम से वो पैसे ट्रांसफ़र करने को कहता है जो उसके फादर के इलाज के बाद बच गए थे। तो रायन की मॉम इस पर साफ मना कर देती है और इसके बाद रायन बहुत बार अपनी मॉम को कॉल करके दोबारा से कन्विंस करके पैसे मांगने की कोशिश करता है और अंत में रायन की मॉम ट्रांसफ़र के लिए मान जाती है। फिर कुछ देर बाद रायन को जॉन का कॉल आता है। जॉन कहता है कि अब पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हारे लोकेशन में पहुंच गए हैं। तो इसे सुन रायन जोश में किडनैपर से कुछ गलत बोल देता है और फिर कॉल कट हो जाती है। इसके बाद रायन दरवाज़ा ठोककर आवाज़ करता है ताकि जॉन यहाँ उसे ढूंढ सके, पर जॉन यहाँ नहीं पहुँचता। फिर कुछ देर बाद फ़ोन रिंग होती है। इसमें जॉन कहता है कि गड़बड़ हो गई है, तुम्हारे फ़ोन के सिग्नल से हम गलत लोकेशन में पहुंच गए और हमें बिल्कुल आइडिया नहीं है कि तुम दुनिया के किस कोने में हो। शायद से किडनैपर हैकिंग अच्छे से जानता है। अब इस सब से निकलने का बस एक ही रास्ता है, तुम याद करो कि तुम आखिरी बार कहाँ थी और यहाँ कैसे पहुँचे, तुम्हें यहाँ कौन लाया था। ऐसा बोलकर जॉन कॉल रख देता है। अब किडनैपर बोलता है कि हर एक्शन का इक्वल रिएक्शन होता है। किडनैपर के ऐसा कहते ही रायन को फिर से एना का कॉल आता है। एना काफ़ी डरी हुई थी, उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके घर में कोई आ गया है। रायन एना से पूछता है कि लैरी कहाँ है। एना बोलती है कि वो स्कूल में है और मैं यहाँ अकेली हूँ, मुझे डर लग रहा है, शायद वो किडनैपर मुझे भी तुम्हारी तरह किडनैप कर लेंगे।
इतना बोलते ही एना के चीखने की आवाज़ आती है और कॉल कट हो जाता है। फिर इसके बाद वहाँ के शावर से बहुत ही गर्म पानी निकलने लगता है, जिससे बचने के लिए रायन एक चेयर को पकड़ लेता है और कुछ देर बाद वो शावर अपने आप ही बंद हो जाता है। रायन उस चेयर को साइड रख के किडनैपर से कहता है कि एना कहाँ है। स्पीकर से आवाज़ आती है वो फिलहाल सेफ है, लेकिन बहुत जल्द नहीं रहेगी। रायन बोलता है कि मैं बहुत सारे अमीर लोगों को जानता हूँ, उनसे बात करके मैं बाकी बचे नब्बे हज़ार डॉलर्स का इंतज़ाम कर दूंगा, पर इसकी क्या गारंटी कि तुम हमें छोड़ दोगे। किडनैपर कहता है कि तुम्हें मुझ पर ट्रस्ट करना ही होगा, इसके अलावा तुम्हारे पास कोई रास्ता नहीं। आगे रायन अपने एक अमीर क्लाइंट बॉब को कॉल करता है और उसे हेयर ट्रांसप्लांट करने वाले एक नए गैजेट के बारे में बताता है कि ये गैजेट मार्केट में एक लहर ला देगी। काफ़ी देर कन्विंस करने के बाद बॉब इसे खरीदने को मान जाता है और पैसे भी आज ही में ट्रांसफ़र करने का कहता है। आगे इसी तरह रायन अपने बाकी क्लाइंट्स को भी कॉल करके उनसे डील करता है, पर उनमें से ज़्यादातर क्लाइंट्स को रायन की डील पर इंटरेस्ट नहीं होता और बाकी क्लाइंट्स कुछ पक्का नहीं बता पा रहे थे कि उन्हें प्रोडक्ट लेना है या नहीं। अब रायन थक हार कर ज़मीन में पड़ जाता है और तभी रायन को उसके भाई जॉन का कॉल आता है। जॉन कहता है कि हमने एक सेलफोन कंपनी वाले से बात की थी और इससे हमें तुम्हारा एक कच्चा पक्का लोकेशन मिला है, जिस हिसाब से तुम उस लोकेशन के पंद्रह मील की रेडियस में कहीं हो सकते हो, जिसमें हमें बहुत टाइम लगेगा, लेकिन इससे पहले जितना याद आ सके याद करने की कोशिश करो और इस घटना से पहले तुम कहाँ थे मुझे ये सब बताओ। तो रायन को कुछ याद आता है और वो बोलता है कि मैं होटल से निकलकर अपनी गाड़ी तक गया था और उस गाड़ी में ही मेरा किडनैप हुआ था। उस किडनैपर ने मास्क लगा रखा था जिससे कि मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया। ऐसा बोलकर रायन कॉल रख देता है। फिर इसके बाद रायन को दोबारा से एक कॉल आता है। ये कॉल रायन के क्लाइंट्स में से एक क्लाइंट मिस्टर रोज का था, जिससे कि रायन ने डील की बात की थी। रोज कहता है कि मैंने तुम्हारे ऑफर के बारे में सोचा और अब मैं इसे दो लाख डॉलर्स में खरीद रहा हूँ। तो रायन बेसब्री के साथ कहता है कब तक? रोज कहता है कि शायद मेरे सेक्रेटरी ने पैसे ट्रांसफर कर दिए होंगे जो तुम्हें किसी भी पल रिसीव हो सकती हैं। तो इसके बाद रायन थोड़ा वेट करता है और तभी उसे मैसेज आता है कि उसे दो लाख डॉलर्स मिल गए हैं। इसे देख रायन की खुशी का ठिकाना नहीं रहता, क्योंकि अब उसके पास एक मिलियन से भी ज्यादा पैसे आ चुके थे। रायन ये बात चीख कर किडनैपर को बताता है, लेकिन किडनैपर बोलता है कि तुम हार गए, मैंने तुम्हें ट्रांसफर के लिए दो घंटे दिए थे और अब वक्त काफी ज्यादा हो गया है। इसी के साथ जो पैसे तुमने ट्रांसफर किए हैं उनमें से ज्यादातर तुम्हारी फैमिली या किसी और के हैं। तो रायन कहता है कि तुम्हें बस पैसों से मतलब होना चाहिए, चाहे कहीं से भी आए हों। किडनैपर कहता है कि तुम बिल्कुल गलत हो, मेरे अंदर पैसों का लालच नहीं है, मैंने सिर्फ तुम्ही से वन मिलियन मांगा था तुम्हारी आज़ादी के बदले। रायन कहता है कि आखिर तुम साफ-साफ क्यों नहीं बताती कि तुम्हें क्या चाहिए।
तब किडनैपर बोलता है कि मुझे लगा कि तुम वन मिलियन अपने प्राइवेट सेविंग से दोगे, जिसमें तुमने चार मिलियन डॉलर्स रखे हैं, पर तुमने वो पैसे देने के बजाय लोगों से भीख मांगना सही समझा। तो यहाँ रायन इसे सुनकर हैरान रह जाता है, क्योंकि रायन ने उन फोर मिलियन डॉलर्स के बारे में किसी को भी नहीं बताया था। रायन किडनैपर को उसे एक और चांस देने को कहता है। किडनैपर कहता है कि ये तुम्हारा आखिरी मौका होगा और अब मैं रूल्स भी बदल रहा हूँ। अब तुम्हारे पास बस पाँच मिनट है, जल्दी से अपनी सेविंग्स अकाउंट का सारा पैसा यानी कि चार मिलियन डॉलर्स ट्रांसफ़र कर दो। तो इसे सुन रायन गिड़गिड़ाने लगता है और बोलता है कि वो सारे पैसे मैंने अपनी फैमिली के लिए जोड़े हैं, लेकिन किडनैपर रायन की एक नहीं सुनता और तभी अचानक से ऊपर लगे हीटर नीचे आने लगती हैं और कमरे का टेम्परेचर 180 डिग्री हो जाता है। इसे देख रायन ना चाहते हुए भी जल्दी से सेविंग अकाउंट का सारा पैसा किडनैपर के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देता है। ट्रांसफ़र होते ही वहां के हीटर्स बंद हो जाती हैं। वहीं इतना सारा पैसा अचानक से चले जाने पर रायन को छोटा सा सदमा लगता है और उसे अपनी वाइफ और बेटे के हेलुसिनेशन आने लगती हैं। आगे उस कमरे के कूलर्स ऑन हो जाती हैं, जिसे देख रायन कूलर्स के पास जाता है और तभी किडनैपर कूलर बंद कर देता है। रायन बोलता है कि अब मुझे जाने दो, मैंने तुम्हें पैसे दे दिए हैं। तो किडनैपर कहता है कि मैं तुमसे अभी कुछ और बातें करना चाहता हूँ, इसलिए तुम कुछ देर यहीं रहोगे। तब तक के लिए दरवाजे के नीचे देखो, वहाँ पानी रखा है। तो इसे सुन रायन जल्दी से उस पानी को खोलकर पी जाता है और वहीं दरवाजे के पास बैठकर पूछता है कि आखिर तुम्हें मुझसे क्या चाहिए। रायन के ऐसा बोलते ही किडनैपर दरवाजे के पास एक लेटर रख देता है। रायन उस लेटर को देखता है। तब किडनैपर रायन को उन सभी के नाम जोर जोर से पढ़ने को कहता है। इस लेटर के अंदर सभी नाम रायन की फैमिली के थे, सिवाय लेस्ली को छोड़कर। किडनैपर बोलता है कि लेस्ली कौन है, तो रायन कोई जवाब नहीं देता और लेटर फेंकते हुए कहता है कि तुमने मेरा सब कुछ छीन लिया है। फिर किडनैपर कहता है कि अभी भी तुम्हारे पास खोने के लिए बहुत कुछ है। किडनैपर के ऐसा कहते ही रायन को उसकी वाइफ एना का कॉल आता है। एना बताती है कि मुझे किसी ने किडनैप कर लिया है और किडनैपर ने मुझे तुमसे बात करने को कहा है। रायन पूछता है कि वो जगह कैसी है, तो एना बताती है कि यहाँ एक लोहे का दरवाजा है और बस एक खिड़की है, मतलब कि वो जगह भी वैसी ही है जहाँ रायन इस वक्त फंसा हुआ है। इधर रायन और एना के कॉल के बीच किडनैपर रायन को टोकने लगता है। इसे सुन एना पूछती है कि वहाँ दूसरा कौन है, तब रायन कहता है कि वो एक पागल आदमी है। ऐसा बोलते ही उस जगह एक बहुत जोर का साउंड आता है, जिससे कि रायन और एना सुन पड़ जाती हैं। अब किडनैपर कहता है कि तुम्हें बस मेरे कुछ सवालों का जवाब देना होगा और इसके बाद तुम और तुम्हारी वाइफ को यहाँ से छोड़ दिया जाएगा।
तो पहला सवाल, तुम्हारा रायन के अलावा कोई और नाम है या नहीं? तो रायन थोड़ी देर सोचकर कहता है नहीं। इसे सुनते ही किडनैपर हीटर ऑन कर देता है। तब रायन हार मानते हुए कहता है हाँ, मेरे रायन के अलावा चार पांच नकली नाम भी हैं। फ्रॉड करने के बाद मैंने अपना नाम कई बार चेंज किया था। फिर किडनैपर कहता है दूसरा सवाल, तुम क्या करती हो? तो रायन कहता है कि मैं एक ब्रोकर हूँ और मेरा काम लोगों से इन्वेस्ट कराना है। किडनैपर बोलता है जब वह तुम्हारे कहने पर इन्वेस्ट करती हैं तो उनके साथ क्या होता है? तो ये पूछने पर रायन इसका जवाब नहीं देता। तब किडनैपर कहता है कि कमरे में देखो, तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है। तो रायन नीचे देखता है और दीवार के पास उसे एक बॉक्स दिखाई देता है। रायन इस बॉक्स को खोलता है तो उसमें एक कटी हुई फिंगर थी। इसे देखते ही रायन को स्पीकर से लेस्ली की आवाज़ आती है। दरअसल किडनैपर ने लेस्ली को भी किडनैप कर रखा था। लेस्ली रायन की आवाज़ को पहचान जाती है और कहती है कि उन लोगों ने मेरी फिंगर काट दी है और मैं इस वक्त एक रूम में बंद हूँ। लेस्ली के ऐसा कहने के बाद किडनैपर रायन से लेस्ली और एना को सच्चाई बताने को कहता है। इसे सुन लेस्ली पूछती है कि एना कौन है, तो एना कॉल पर बताती है कि मैं रायन की वाइफ हूँ, लेकिन लेस्ली कहती है कि रायन की वाइफ तो मैं हूँ। तो इस पर ये दोनों झगड़ने लगती हैं। पर तभी रायन सच्चाई बताता है और कहता है कि मैंने तुम दोनों से हमेशा झूठ बोला। मैं अमीर बैंक में काम करने वाली लड़कियों को अपॉर्चुनिटी समझता था जिनके पास हमेशा पैसा होता है, और पैसों के लिए ही मैंने तुम दोनों से शादी की थी और तुम दोनों को एक दूसरे के बारे में नहीं बताया था। तो इसे सुन वह दोनों खामोश हो जाती हैं। साथ ही रायन को भी खुद पर गुस्सा आता है। तभी किडनैपर बॉक्स में लगा हैंकर निकालने को कहता है। बॉक्स के हैंकर के नीचे एक गन थी। किडनैपर रायन को खुद को मारने को बोलता है और अफसोस में डूबा हुआ रायन भी खुद को शूट कर लेता है, पर उस गन में गोली नहीं थी। इसे देखकर रायन रोने लगता है और तभी अचानक से उस कमरे का दरवाजा खुल जाता है, मतलब कि किडनैपर ने रायन को छोड़ दिया था। रायन बाहर आकर देखता है कि ये जगह किसी पुराने गैरेज जैसी थी। रायन के बाहर आते ही वहां पर जॉन आ जाता है। जॉन कहता है कि सब ठीक हो जाएगा, मैं यहाँ पहुंच गया हूँ। तो रायन कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता, तुम उस वक्त काफी दूर थे। ये सुनकर जॉन रायन की तरफ गन कर देता है। रायन आगे कहता है कि मैं तुम्हारा भाई हूँ और मैंने आज तक तुम्हारा कुछ गलत नहीं किया, तो तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? तो जॉन कहता है क्या तुम्हें एडम याद है? रायन कहता है वो तो तुम्हारा बेटा था। तब जॉन पूछता है तुम्हें याद है कि तुमने उससे आखिरी बार कॉल करके उसका हालचाल कब पूछा था? तो मैं बताता हूँ, तुमने हमें कभी भी कॉल नहीं किया। पता है कुछ महीने पहले मैंने तुम्हें एक रेस्टोरेंट में बुलाया था। रायन कहता है हाँ मुझे याद है, तुम्हें उस वक्त लोन की ज़रूरत थी। जॉन कहता है कि वो लोन मैंने घर के लिए नहीं बल्कि एडम के लिए मांगा था।
एडम को कैंसर था और वो अंदर ही अंदर मर रहा था, उसके इलाज के लिए पैसे चाहिए थे, इसलिए मैं उस दिन तुमसे मिला। तो रायन कहता है कि तुमने मुझे एडम के कैंसर के बारे में उस वक्त बताया क्यों नहीं? जॉन कहता है कि एडम मर रहा था और मेरे पास उसकी बीमारी बताने के लिए शब्द नहीं थे, लेकिन मुझे एहसास था कि तुम किसी तरह हमारी मुसीबत को समझ जाओगे, पर तुम हमेशा की तरह अपने काम में बिजी थे। मुझे लगा कि तुम्हारे पास ज़्यादा पैसे नहीं होंगे, इसलिए मैंने तुम्हें ये बात नहीं बताई। पर जब मैंने तुम्हें अमीर लोगों के साथ देखा तब मुझे पता लगा कि तुम असल में बहुत अमीर हो। इस दौरान ही मुझे तुम्हारे और लेस्ली के रिलेशनशिप के बारे में पता चला। तो इसे सुन रायन कहता है क्या ये सब करने से सब कुछ पहले की तरह ठीक हो गया? तुमने इसके लिए एना और ब्रूस को भी मार डाला। तब जॉन कहता है कि मैंने किसी को नहीं मारा, तुमने बस वही सुना जो हमने तुम्हें सुनाया। ब्रूस को मैंने मरने की एक्टिंग करने के लिए पैसे दिए थे और वो आदमी पैसों का भूखा है, इसलिए वो इस पर राजी हो गया। रायन कहता है फिर एना और लेस्ली का क्या? तभी हम देखते हैं कि एना और लेस्ली भी सही सलामत थी और ये सब इन तीनों का ही खेल था रायन को सही रास्ते में लाने का। यहाँ एना रायन के पास जाते हुए कहती है कि अब शायद तुम्हें तुम्हारा सबक मिल गया होगा और अब से हम नई जिंदगी शुरू कर सकते हैं। ऐसा कहते ही लेस्ली एना को गोली मार देती है और अकाउंट एक्सेस करके देखती है जिसमें रायन ने पैसे भेजे थे, लेकिन इस अकाउंट में कोई पैसे नहीं आए थे। इसे देखकर लेस्ली और जॉन हैरान रह जाती हैं। अब रायन कहता है कि मुझे पहले से ही पता था कि इसके पीछे तुम ही लोग थे। तो लेस्ली को इस बात पर विश्वास नहीं होता और वो काफी ज्यादा बोलने लगती है, जिससे गुस्से में जॉन उसे अपनी पिस्टल से मार डालता है। रायन आगे बताता है कि जब मैंने एना को कॉल किया था तब उसने मुझे कहा था कि मुझे डर लग रहा है, शायद वो लोग मुझे पे किडनैप करने वाले हैं, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने तो एना को लास्ट तक नहीं बताया था कि मेरा किडनैप हुआ है, फिर उसे कैसे पता चला? दूसरा क्लू ये था कि किडनैपर यानी तुमने मुझे मेरी वॉच तोड़ने को कही थी। दरअसल वो वॉच मुझे मेरे डैड ने गिफ्ट की थी और इसलिए तुम उस वॉच की वजह से मुझसे जलती थी, जिस कारण मजबूरन तुमने मुझसे वो वॉच तोड़वाई, वरना आखिर एक किडनैपर को इससे क्या ही फायदा हो सकता था। और तीसरा क्लू था लेस्ली की फिंगर, जिससे कि मैं देखते ही समझ गया था कि ये फिंगर उसकी नहीं हो सकती। तब जॉन पूछता है तो आखिर पैसों का क्या हुआ, वो अकाउंट में क्यों नहीं आए? रायन कहता है कि वो एक डेल्टा ट्रांसफर था, कुछ समय के लिए पैसे तुम्हारे अकाउंट में गए थे और फिर तुम्हें पता चले बगैर सारे पैसे वापस मेरे अकाउंट में आ गए। फिर जॉन कहता है क्या तुम्हें पता था कि गन में गोली नहीं थी? रायन कहता है बिल्कुल नहीं, उस समय मैं सच में गिल्ट में था क्योंकि मैं एना से प्यार करता था और उसे टूटता हुआ नहीं देख सकता था। अगर उस वक्त गन में गोली होती तो आज मैं शायद जिंदा नहीं होता। तो ये सब सुनकर जॉन कहता है कि मैं एना को नहीं मारना चाहता था, उसे लेस्ली ने मारा। हम दोनों एक काम कर सकती हैं, इस जगह को साफ करती हैं और यहाँ से ये सोचकर निकल जाते हैं कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं था।
तो इसे सुन रायन जॉन के कंधे पर हाथ रखता है। फिर अगले सीन में हम रायन को अकेला वहां से निकलता हुआ देखते हैं। वहीं हमें जॉन को दिखाया जाता है जिसे रायन ने उसी लॉक्ड रूम में डालकर हीटर ऑन करके मरने को छोड़ दिया था और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। तो होप है कि दोस्तों ये मूवी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।